अगर आप अलड़ी हाइडोसिल का उपरेशन पहले करा चुके हैं और ये दोबारा आपको हो गया है तो ऐसे में दो चीजों को आपको ध्यान रखना चाहिए और फरस्ट ये है कि कोई भी भारी काम जो आपने अभी किया है उसको थोड़ा सा ध्यान दे कर करिए काम तो सभी को करना है लेकिन इतना बजन नहीं उठाई है जिसमें बहुत जोर लगाना पड़ता है जिसमें हमारे लोर अब्डॉमन पर जोर पड़ता है उससे ये प्रॉब्लम जल्दी होने के संभावना रहती है दूसरा अगर आप जिम करने के शुकीन है तो जिम इतना व पर सब ज़्यादा ध्यान देना है और ये अंडरगामेंट्स दोनों ही तरीके के लोगों पर अप्लिकेबिल होती है चाहे वो आप भारी काम करते है या फिर आप एथलीट है या कोई दूसरा काम करते है नॉर्माल है अगर सही है तो ये भी आपकी इस प्रॉब्लम को बन होने से रोपती है इस पर अलड़ी हम वीडियो बना चुके हैं हमारी प्लेलिस्ट में आप जाकर उनको देख सकते हैं जो अंडरवेर का ऑप्शन है उसमें जाकर वैल ये दो तरीके तो आपको ध्यान रखने ही है इनी दो पर अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो ये प्र कि ये सुजन कम नहीं होती है तो at last option है कि एक छोटा सा minor operation आप कराकर इसको जैसे आपने पहले कराया था उस तरीके से कराकर ही इसको आपको ठीक कराना है अगर आप इसको ठीक नहीं कराएंगे अंदेखा करेंगे तो फिर आपको आगे चलके दूसरी problems हो सकती है जो आपकी marriage life से भी जुड़ी हो सकती है आपके sperm count से भी जुड़ी हो सकती है और दूसरी भी बहुत सारी मरदान ताकत से भी जुड़ी हो सकती है तो उनको अगर आप चाहते हैं कि वो आगे ना हो तो इसको आपको ठीक कराना है at any cost ठीक है तो well I hope आप आप बैटर तरीके से इसका decision ल करना है तो नेक्स वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तिल दिन कीप स्माइलिंग सी यू इन नेक्स वीडियो